और ये बड़ी खबर आपको बेंगलुरु से आ रही है। बता दें, कर्नाटक के बेंगलुरु में एक बोर्डिंग स्कूल में साठ बच्चे कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। शुरुआती तौर पर दो बच्चों में कोरोना के लक्षण दिखने के बाद कुल चार सौ अस्सी बच्चों और सत्तावन स्टाफ जो है उनका टेस्ट किया गया, जिसमें से साठ बच्चे corona positive पाए गए। दो सिम्टोमेटिक बच्चों को एडमिट करने के साथ ही बाकी सभी को quarantine कर दिया गया है। सात दिन बाद सभी का फिर से कोरोना टेस्ट किया जाएगा। और हमारी सहयोगी नेहा हेब्बाल इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं और ज्यादा अपडेट लेकर। नेहा, इस पूरी खबर में और क्या जानकारी है वो बताइए।
जी देखिए, बिल्कुल इनफैक्ट अभी हमको जानकारी मिल रही है कि ये जो सारे साठ स्टूडेंट्स पॉजिटिव टेस्ट हुए हैं वो सारे बच्चों इनफैक्ट साथ में पढ़ते थे, एक ही बोर्डिंग स्कूल में रहते थे। और इनफैक्ट ये हुआ कि यहाँ पे एक क्लासरूम में सिर्फ चार बच्चे को इजाजत था पढ़ने के लिए। इसके बावजूद हम देख सकते हैं कि इतना सब सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने के बाद भी आ, हम देख सकते हैं कि ऐसे इनफैक्ट सिक्सटी स्टूडेंट्स को पॉजिटिव कोरोना रिपोर्ट आया है। और अगर हम अभी आपको बता दें कि इनमें से दो बच्चे को पहले इनफैक्ट काफी सिम्टम्स थे डायरिया के, और जब उनको टेस्ट किया गया तभी पाया गया कि उनके इनफैक्ट तभी बताया गया कि वो corona positive हो चुके हैं। और उसके बाद सारे स्टूडेंट्स को टेस्ट किया गया और अभी टोटली अभी तक सिक्सटी स्टूडेंट्स के पॉजिटिव रिपोर्ट्स निकले हैं इस बोर्डिंग स्कूल से। हम आपको बता दें कि काफी पेरेंट्स को इनफैक्ट टेंशन हो के उन्होंने स्कूल और यहाँ पे इनफैक्ट बोर्डिंग स्कूल और कॉलेज को अप्रोच किया कि उनको बच्चे वापस घर ले जाना है, लेकिन यहाँ पे अभी उनको बताया गया है कि क्योंकि ये लोग पॉसिबल कैरियर्स हो सकते हैं ये स्टूडेंट, अभी उनको सात दिन के बाद इनफैक्ट फिर से टेस्ट किया जाएगा और अगर उनका नेगेटिव रिपोर्ट आया तभी उनको इनफैक्ट वापस जाने की इजाजत दी जाएगी।
जी जी नेहा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।